स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग ये सुनकर आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते, उनको सबको कोविड बीमारी से और ब्लैक फंगस से बचा कर रखे, दोनों बीमारियां लोगों से दूर कर और दूसरी जो बीमारियां है वो भी सब बीमारियां टिक कर और सब कमाई लोगों का करके दिया, आमीन। आज तारीख है दो जून दो हज़ार इक्कीस में मानता हूँ परमेश्वर का जैसा कि जो लोगों ने ये प्रचार पहले से सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। स्वागत आपको और आपका परिवार को यूट्यूब लाइव पर यीशु मसीह के नाम से। God bless you all. माती अध्याय पंद्रह एक बीस। यीशु वहां से निकलकर सूर और सैदा के देशों की ओर चला गया और देखो, उस देश से एक कनानी स्त्री निकली और चिल्लाकर कहने लगी, ये प्रभु दाऊद के संतान, मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रहा है। पर यीशु मसीह ने वो कनानी स्त्री को कुछ उत्तर न दिया और उसके चेलों ने आकर उससे विनती कर कहा, ऐसे विदा, इससे विदा कर, क्योंकि वह हमारे पीछे चिल्लाती आती है। उसने उत्तर दिया कि इस्राएल के घराने की खोई हुई भेड़ों को छोड़ मैं किसी के पास नहीं भेजा गया। पच्चीस। पर वह स्त्री आई और उसे प्रणाम करके कहने लगी, ये प्रभु, मेरी सहायता कर।
यीशु मसीह ने उत्तर दिया कि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना अच्छा नहीं। स्त्री ने कहा, सत्य है प्रभु, पर कुत्ते भी वह चूर चार खाते हैं जो उनके स्वामियों की मेज से गिरते हैं। इस पर यीशु ने वो स्त्री को उत्तर देकर कहा कि ये स्त्री, तेरा विश्वास बड़ा है, जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो। और वो स्त्री की बेटी उसी घड़ी से चंगी हो गई। यीशु मसीह टायर और सिडोन करके नगर में गया। इधर एक कनानी स्त्री आई और उसकी बेटी बहुत बीमार थी। बोले तो दुष्ट आत्माओं ने, गंदी आत्माओं ने उसके अंदर जो थे वो लोगों ने बहुत शोर मचाया। क्या किया? ज्यादा शोर मचा रहे थे, उनको सता रहे थे। कहीं के बार ऐसा होता कि ये जो इधर कहेला गया है बाईस में, वैसा होता है। कई लोगों को, बहुत कम लोगों को ऐसा ऐसा लफड़ा होता है। बाईस में जो लिखा है वो, ये प्रभु दाऊद के संतान मुझ पर दया कर, मेरी बेटी को दुष्ट आत्मा बहुत सता रहा है। अभी आप लोग बोलेगा कि हाँ ये लड़की पागल है। हम बोलते हैं, हमारे ज़माने में हम क्या बोलते हैं कि फलाना इंसान है पागल है। क्यों? इसलिए ये जो बातें करता है, इसका जो व्यवहार है ये एक पागल आदमी का जैसा है।
पागल कुत्ते को हम लोगों ने देखा है, उसको कोई प्रेम नहीं कर सकता। पागल कुत्ते को, वो तेरे को काटेगा, उसको मालूम नहीं वो, वो क्या कर रहा है। पागल कुत्ता जब भी कुत्ते को रेबीज होता है वो पागल बन जाता है, उसको गोली से उड़ा देते हैं, जिंदा मारते। क्यों? वो लोगों को चोट पहुंचाता है, लोगों को काटता है, तकलीफ देता है, दूसरों कुत्तों को भी काटता है। कोई भी हो जाए, किसी को भी जो मिलता है इंसान और कुत्ता और आ, आ, कोई भी बकरी या या मुर्गी कोई भी मिलती है, उसको वो खाता है, काटता है, किसी को भी छोड़ता नहीं। ये सच है। तो ये जैसा मैंने अभी बोला है, वो पागल कुत्ते का जो हिसाब है, वो हिसाब अभी ये लड़की में नजर आ रहा। आप बोलेगा हाँ ये सचमुच ये लड़की पागल हो गई है। तो जो बोलता है लड़की पागल हो गया, उसका हिसाब क्या है, ये हमको देखने का है पहला। जो कैथलिक अभी तक जिंदा है, वो कैथलिक का हिसाब क्या है, उसका जो आत्मा है वो कौन सा आत्मा उसके अंदर है, पवित्र आत्मा है या दुष्ट आत्मा है, क्या है? जो जो इंसान पवित्र कैथलिक बना नहीं, वो हर एक इंसान दुष्ट आत्माओं से भरा रहता है। हमको बाइबल पर मिलता है कि 2000 दुष्ट आत्मा यीशु यीशु ने सुअरों के ऊपर डाले थे। तो इतना सारे दुष्ट आत्माएं एक इंसान के अंदर रहता है। हर एक इंसान के अंदर जो इंसान पवित्र कैथलिक नहीं बना, वो हर एक इंसान के अंदर, अच्छी तरह से सुन ले, हर एक इंसान के अंदर हजारों दुष्ट आत्माएं रहते हैं जो कैथलिक नहीं बने वो। तो हर एक कैथलिक का हालत एक पागल कुत्ते की जैसी है। शायद वो बाहर से नहीं दिखाई देती है, ये लड़की का, की का जैसा वो किसी को मालूम नहीं पड़ता बाहर से, लेकिन अंदर से हालत हालात वो हर एक कैथोलिक का पूरा पागल कुत्ते की जैसी है। अंदर से उसका सोचने का, उसका देखने का, उसका बात करने का, उसका सुनने का, हर एक जो चीज़ है वो गंदी है, बुरी है, दूसरों को सताने वाली है, दूसरों को धमकाने वाली है, ऐसी हरकत हर एक कैथोलिक की है। तो ये बंद होने के लिए ये दुष्ट आत्माएं ये लड़की को जैसे सता रहे हैं वैसा भी हो सकता है। ऐसे भी इंसान है गांव में है, एक तो इंसान है, हमको मालूम पड़ता है, दारू पीता है, सब गांव को सताता है, दूसरों को दूसरों से झगड़ा करता है। उनका हिसाब ये औरत ये लड़की को पकड़ेगा और उसको पकड़ेगा एक ही चीज। तो हमको हर एक कैथोलिक को ये दुष्ट आत्माओं से छुटकारा पाने का है तो हमको पवित्र कैथोलिक बनने का। मेरे को बन गया तो सिर्फ नौ महीना हो गया, मैं भी हर एक कैथोलिक का जैसा ही था। मेरी जिंदगी भी कोई पवित्र कैथोलिक की यीशु मसीह की जैसी जिंदगी नहीं थी। अभी मेरे को सिर्फ नौ महीने हो गए और पवित्र आत्मा अभी आपको ये मौका देता है, जल्द से जल्द ये खत्म होने के बाद प्रचार डिस्क्रिप्शन में जा और पवित्र कैथोलिक पाँच दस मिनट में बन जा, इतना आसान है। तो ये पागलपन जो कैथोलिक लोगों को लगा है, कौन सा पागलपन? पैसों के पीछे भागने का, आ, बदन का लालच के ऊपर पीछे भागने का, वस्तु, हर एक वस्तु, गाड़ी, बंगला, मकान, रोटी, आ, उसके पीछे भागने का, ये भूत हर एक कैथोलिक को भी चढ़ा है। लेकिन बाइबल हमको क्या बोलता? बाइबल बोलता हमको, परमेश्वर हमको बोलता कि हम पहला वचन पढ़े, सिर्फ वचन से हम जिए, वचन से जियो, परमेश्वर का बराबर बनो।
तभी की हर एक कैथोलिक को चंगाई प्राप्त हो जाएगी। और ये मुमकिन है जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा। आप बुरी जिंदगी में रह के ये कभी भी होएगा नहीं, सिर्फ पवित्र कैथोलिक बनेगा तो आपकी जिंदगी सबसे आसान आपकी जिंदगी हो जाएगी। आपको शैतान बोलेगा कि देखो तुम ये कर रहा, वो कर रहा, तुम यीशु मसीह का काम कर रहा, तो तेरे को शायद नुकसान हो सकता है, तेरा नौकरी जा सकती है, बच्चों को कौन पढ़ाएगा, ये क्या करेगा, बीवी बाद में क्या खाएगी, ये वो सब आ, गलत चीज़ें मन में शैतान डालता है। क्योंकि जो सच्चे परमेश्वर ने बोला, पहला वचन पढ़ो, वचन सीखो, पवित्र कैथोलिक बन जाओ, तभी सब कुछ आपको आसानी से मिल जाएगा। लेकिन शैतान क्या बोलता, ना तेरे को सब कुछ अड़पना पड़ेगा, तेरे को जान डालकर काम करना पड़ेगा, तेरे तेरा परिवार को खुद ने संभालना पड़ेगा। ये गलत है, ये झूठ है। लगता है यहाँ सच करके लगता है, दुनिया के हिसाब से देखेगा, अंदाज से देखेगा तो सच लगता है। तो जो झूठ है वो सच करके शैतान पवित्र हर एक कैथोलिक को दिखाता है और कैथोलिक शैतान के जाल में आता है और जिंदगी बर्बादी हो जाती है। हर एक कैथोलिक को ये पागलपन की जिंदगी छोड़ने के लिए पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा और बाद में दूसरों को मदद करो करके यीशु मसीह ने खुद बोला। मार्क, अंग्रेजी में मार्क सोलह पंद्रह में जाले और पढ़ ले, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, वो यीशु मसीह ने क्या बोला और हम क्या कर सकते हैं, वही करने का है हमको। और जिंदगी में हमको कुछ करने का नहीं। हमारा हर एक कैथोलिक का काम है पवित्र कैथोलिक बनने के बाद जिंदगी में वही चीज़ करने का। मार्क सोलह में जो लिखा है पंद्रह से लेके बीस तक, और हमको कुछ करने का ही नहीं, दूसरा सब अपन आप हो जाएगा। परमेश्वर खुदा सब कुछ अपन आप कर डालेगा। लिखेला हुआ है, बाइबल में जाके पढ़ ले। Seek first the kingdom of God and his righteousness, then rest everything will be given to you. सब कुछ चीजें, हर एक चीज, बड़ी बड़ी चीज आपको दी जाएगी। इतना पैसा तेरे पास होएगा कि तेरी बच्चे पीढ़ी तक वो बहुत हो जाएगा पैसा, इतना होएगा। ये वचन बोलता है और वचन हमेशा सच है, सत्य है। वचन को कोई हरा नहीं सकता, सत्य को कोई भी हरा नहीं सकता। शैतान कभी भी सत्य को हरा नहीं सका, सिर्फ झूठ बोलते गया। वो भी इंसान को दुनिया के हिसाब से दिखाया कि यही सच है, झूठ सच करके इंसान को दिखाया शैतान ने। सत्य को कभी हरा नहीं सका वो। सत्य ने, प्रभु ने, यीशु मसीह ने शैतान को हमेशा के लिए क्रूस पे हराया। जो श्राप आया था गलती से, आदम ईव की गलती से जो श्राप आया था, वो कायदा कानून जो बुरा आया था वो सब उतर गया। अभी 2021 साल हो गया, सब बुराई जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनता है तभी हर एक बुराई इंसान की जिंदगी से उतर जाती है, निकल जाती है, खत्म हो जाती है और इंसान पवित्र बनता है, बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा बनता है। कैसा? बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा। पूरा नया करार में हमको वही मिलेगा। यीशु मसीह ने लोगों को चंगाई किया, चंगाई दिया, चंगा किया और क्या बोला? जाओ, आइंदा पाप ना करे, आइंदा पाप ना करियो, ये बोला यीशु मसीह ने। क्या? पाप नहीं करने का।
मेरे को एक इंसान बोला कि देखो टियागो, मेरे को तेरा वचन बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये मैं बिना पाप किया हुआ मैं जिंदगी नहीं जी सकता। वचन बहुत अच्छा है, वचन सुनने को बहुत अच्छा लगता है, मैं मानता हूँ वचन को, लेकिन मैं पाप कैसा छोड़ेगा? पाप से छुटकारा मैं कैसा पाएगा? पाप बिना पाप करके मेरी जिंदगी में कैसा जी पाएगा? तो तुम कितना भी प्रचार सुने, किसी का भी सुने, लेकिन पाप तेरे से बंद नहीं होता तो तेरा और तेरा परिवार का सबका वाट लग जो लगीली हुई है वो बढ़ती जाएगी। और कैथलिक क्यों मार खा रहे हैं? बहुत आसान है मालूम करने को। सब का सब कैथलिक लोग क्यों मार खा रहे हैं, सुन ले बराबर से। ये किसी ने बोला नहीं तेरे को, ये बात अब तक कोई भी कैथलिक ने किसी को भी बोला नहीं। शैतान ने ऐसा झूठ को सच करके बताया है। पूरा कैथलिक चर्च शैतान के ऊपर अभी घूम रही है। मैं भी कैथलिक हूं, मैं यीशु मसीह के विरुद्ध नहीं है, मैं कैथलिक चर्च के ऊपर विरुद्ध नहीं है, लेकिन जो एक बात कैथलिक चर्च ने जो किया हुआ है वो हर एक कैथलिक को ये झूठ में रख के हर एक कैथलिक का बैंड बजा के हर एक कैथलिक का घर का वाट लगाता है। बराबर से सुन ले। और ये प्रचार सब आपके कैथलिक दोस्तों को जो है रिश्तेदार है सबको भेज दे, ताकि ये लोगों का जिंदगी बच जाए, नुकसान से बच जाए, मौत से बच जाए। सुन ले अभी इसका क्या राज है, शैतान कैथलिक को कैसा, हर एक कैथलिक को कैसा पागल कुत्ते का जैसा बनाता है। सुन ले बराबर से। मारियम का जो प्रार्थना है लोग हर घर में करते हैं, उसको अंग्रेजी में रोजरी बोलते हैं, जो वो बीड़ पे करता है, गिन के जाते हैं, दस गिनते हैं, वो वो प्रचार, वो प्रार्थना का मैं बात कर रहा है।
ओके, उसको तो छोड़ दो, उसको गोली मार दो। ये जो जब भी ये आप प्रार्थना करता है तभी आप क्या बोलता है, दस दफा वो मारियम का जो प्रार्थना है, वो जो हेल मैरी करके इंग्लिश में बोलते हैं, बाद में होली मैरी बोलते हैं, दो भाग है उसका। तो दूसरा भाग क्या होता है, दूसरा भाग में जो चीज़ें लिखे हुई है वो परमेश्वर ने दी चीज़ें नहीं है, पहले से चालू है, वो सब परमेश्वर का उत्तर है, अ, सब, अ, स्वर्ग पिता का शब्द है, पहला जो चल रहा है वो। जो आखिर का जो हिस्सा है, जब ये मारियम का प्रार्थना जब ये खत्म होने का आता है तो उसका जो हिस्सा है वो क्या बोलता है, वो ऐसा बोलता है कि मेरी, मैं एक बुरा इंसान है, मैं एक पापी हूँ, मैं एक पाप करने वाला इंसान है। बोलता है कि मेरे लिए प्रार्थना कर परमेश्वर को। ऐसा ही है, क्या बोलता है, मेरे को प्रार्थना कर परमेश्वर के पास। मारियम को बोलता है। हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर। अभी मैंने ट्रांसलेट पर मारा, गूगल ट्रांसलेट पर मारा, माइक्रोसॉफ्ट बिंग करके उसमें ट्रांसलेट पर मारा, तो मेरे को ये हिंदी में आया कि हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर। ये हम अभी किसको बोलता है, ये प्रार्थना हम लोग मारियम को बोलता है। किसको? मारियम को। मारियम पापी थी? मैं प्रश्न, प्रश्न पूछ रहा हूं तुमसे, क्या मारियम पापी थी? मारियम का जिंदगी एक पापी की जिंदगी थी? मारियम एक पवित्र स्त्री थी। कौन थी? पवित्र लड़की थी।
तो पवित्र लड़की को, पवित्र औरत को, मारियम को तुम बोलते हैं कि हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर। ये क्या है? ये शैतान का शब्द है। किसका है? शैतान का शब्द है। और तुम जब तक ये बंद नहीं करेगा, जब तक तक ये तुम उसका, उसको जिंदगी से ख़त्म नहीं करेगा, ये जब तक बोलना तुम बंद नहीं करेगा, तेरा जिंदगी का और तेरा पूरा घर का वाट लगेगा। क्यों? क्योंकि तुम भीख मांग रहा है, एक पापी बनकर तुम भीख मांग रहा है। किससे? वो भी पवित्र औरत से। पवित्र औरत औरत को तुम बोलता है मारियम को, हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर। हजारों बार, लाखों बार बोला हुआ, अभी बुढ़े जो लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, वो लोगों ने ये मारियम का जो रोजरी करके करते हैं घर पे, बीस पंद्रह बीस मिनट लगता है उसको, वो बोलने के समय दस मरतबा बोले तो एक दिन में पचास बार वो करना पड़ता है। तो दिन में तुम पचास बार बोलता है कि मैं पापी हूँ, मेरे लिए प्रार्थना कर। किससे? परमेश्वर से। परमेश्वर और पापी लोगों का रिश्ता कुछ है नहीं। सुन ले बराबर से, परमेश्वर और पापी दोनों अलग अलग जगह में रहते हैं, दोनों का जगह एक नहीं है। परमेश्वर का जगह है स्वर्ग में, पापी लोगों का जगह है नरक में। मालूम है हमको शैतान कहाँ रहता है? नरक में रहते हैं। पापी लोग का जीवन कैसा है? पागल कुत्ते का जैसा है। बोले तो लूसीफर शैतान का जैसा है, नरक का जिंदगी है। किसकी? पापियों लोगों की, पापी लोगों की। तो तू क्या बोलता है मारियम को? मारियम का पैर पकड़कर, मारियम से रोकर, मारियम से भीख मांगकर तू क्या बोलता है कि तू एक पापी है, तुम्हारे पापियों पापियों के लिए प्रार्थना कर। नरक से प्रार्थना स्वर्ग में नहीं जाती। पागल लोगों का प्रार्थना परमेश्वर को नहीं पहुंचती।
पागल लोग खुद ठीक होते थे। अगर पागल लोगों की, की प्रार्थना, ये जो औरत आई थी, ये कनानी स्त्री जो आई थी यीशु मसीह के पास, वो खुद ही ठीक हो सकती थी। उसकी प्रार्थना परमेश्वर को नहीं पहुंचती है। ये जो लड़की जो पागल हो गई है, दुष्ट आत्मा बहुत उसको सता रहा है, वो खुद ही ठीक होती थी। लेकिन वो पागल है, वो पापी है। शायद लड़की ने पाप नहीं किया, लेकिन श्राप, माँ बाप का श्राप, माँ बाप का पाप के वजह से, वो हिसाब से ये लड़की अभी भोग रही है। शायद हो सकता है कि वो ये लड़की ने पाप नहीं किया, लेकिन जो खानदान का जो पाप श्राप था वो उसके ऊपर आ गया। बराबर से सुन ले। तो एक लड़की, भली लड़की है, शायद छोटी भी हो सकती है, लोगों, ये लड़की ने कुछ पाप भी किया ही नहीं है, पागल हो गई है, फिर भी इसका प्रार्थना परमेश्वर के पास नहीं पहुंचता। क्योंकि जब भी आप पापी है, आपका प्रार्थना परमेश्वर के पास नहीं पहुंचेगा। और रोज तुम लोग क्या बोलते हैं? हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर। तुम्हारा एक भी प्रार्थना परमेश्वर को नहीं पहुंचता है। तुमने जिंदगी बर्बाद कर दी, जिंदगी का वाट लगा दिया, तुम्हारा एक भी प्रार्थना परमेश्वर को नहीं पहुंचा, क्योंकि ये तुम गलत मुंह से बोलता है। जब भी तुम ये मुंह से बोलता है, तेरा परिवर्तन जिंदगी में कभी नहीं होएगा। ये अभी का अभी बंद कर दे। कैथलिक को ये बंद करना मांगता, हर एक कैथलिक को। कैथलिक चर्च तेरे को नरक से निकाल के स्वर्ग में नहीं डाल सकता। नरक से तू परमेश्वर को बोलेगा, अरे परमेश्वर देखो तुम्हारी चर्च है ना, कैथलिक चर्च, उसने मेरे को रे इधर लाया रे, ये मारियम का प्रार्थना करके शैतान ने बोला रे, और मैं और पूरा मेरा परिवार फंस गया रे, अभी मेरे ऊपर दया कर रे। उधर से दया कुछ नहीं होती। ये तुम आज का आज ही ये तो बंद नहीं करते तुम्हारे घर में, कभी तुम लोगों का परिवर्तन नहीं होएगा। बच्चों का ये वो बीमारियां जो लगी हुई है, ये लाचारीपन लगा हुआ है, दारू, इसका उस, उसका वशा, ये सब जो लगा हुआ कभी नहीं उतरेगा।
ये जो गलत है, जब भी तुम मुंह से एक भी शब्द गलत बोलेगा तेरा जीवन का वाट लगेगा। ये बिल्कुल गलत है, ये शैतान ने लेके ला हुआ है, ये शैतान की चाल है। ये हमारे पापियों के लिए प्रार्थना कर, क्योंकि परमेश्वर ने बोला खुद यीशु मसीह ने, जाओ तुमको अभी चंगाई मिली हुई है ना, जाओ और आइंदा पाप नहीं करो। इससे ज्यादा आठ गुना ज्यादा तेरे को इससे बुरा होएगा। जो तेरी बीमारी जो निकली हुई है ना, अभी चंगाई मिली है ना तेरे को, इससे आठ गुना तेरा जीवन मुसीबत में फंस जाएगा, पड़ जाएगा, बीमारियों में आप पूरा बांधा दिया जाएगा आठ गुना से ज़्यादा, और फौरन तेरी मौत भी हो सकती है। इतना खतरनाक बीमारी तेरे को हो जाएगी और उसमें तेरी मौत भी हो जाएगी। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से चालू करेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता, आमीन। अभी प्रार्थना करेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, जो इंसान यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, प्रचार सुन रहे हैं, उनको और उनका पूरा परिवार को आप कोविड बीमारी से और ब्लैक फंगस से, दोनों बीमारियों से बचा कर रख। ये दोनों बीमारी लोगों से पूरा दूर कर। घर में जो लफड़े हैं, एक दूसरे से झगड़ा करते, दूसरों एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते, धोखा, ये सब कुछ जो घर में है वो सब खत्म करके सबको आपका प्यार में भर दे और पूरा इंसान का घर में एक दूसरे से आपका जैसा प्यार का व्यवहार कर दे। जो लोग पढ़ाई करते उनका दिमाग बड़ा, सोच बड़ा और अच्छा बड़ा मार्क्स में लोगों को पास करवा दे। और जो लोगों का धंधा चलता है वो लोगों का धंधा बढ़ा, जो लोग नौकरी पर जाते हैं उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा, जो लोग नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में बड़ा पगार की नौकरी दे। जो लोग अभी घर में बैठे हुए हैं उनका कंपनियां वापस चालू करके पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के वापस से ये लोगों को नौकरी पे चढ़ा दे। और सब चमत्कार देखने के बाद ये लोगों को पवित्र बनने को भी आपका मदद, आपकी कृपा ये लोगों को दे दे और पवित्र आत्मा का भी मदद ये लोगों को पास रखो। आमीन।